एरपोर्ट में मैं आज पहुँचा और उसी एरपोर्ट में अपना लगेज के लिए वेट करते करते विएपी रूम में ये बीजीपे के लीडर भी थे उन्होंने नमस्कार बोला, मैंने नमस्कार बोला एक लीडर ने पूछा कि ये एरपोर्ट आपके फादर ने मनाया या ग्राइन फादर ने मनाया मैंने कहा मेरे ग्राइन फादर ने मनाया नमस्ते बोला, मेरा लगे जाया, मैं निकल गया उनका सामान आया वो लोग निकल गए लेकिन जिसने ये फोटो उठाया ये बीजीपी का ही अंदर का आदमी है क्योंकि बीजीपी का एक सेल है आईटी सेल जो हमेशा गलत नियूज आदमी को कन्फ्यूज कराना एक दूसरे को उपर जगड़ा करना शंका कराने का उनका हमेशा एक स्टैड़िजी रहता है हमेशा एक उनका चाल चलन रहता है मैं टीमसी से बहुत लोगों को मिलता हूँ कभी-कभी एरपोर्ट में कभी-कभी खाने के टाइम मैं कॉंग्रिस के बहुत लीडर को मिलता हूँ आज भी मिलता हूँ जब हम लोग का program होता है और वह ही में है तो हम लोग बात करते हैं जीतेंदर बाबू जिसको मैं बहुत इज़त करता हूँ मैं उसके घर भी जाता हूँ उसके संग चाए भी पीता हूँ ये क्यों बाहर नहीं निकलता है लेकिन जब भी बाइ चांस कोई पब्लिक एरपोर्ट में हो या कहीं में हो CMK अगर प्लेइन में बैठा हो तो ये क्यों लीख होता है और हमेशा बीजेपी के संगे क्यों लीख होता है क्योंकि बीजेपी खुद ही ये सब चीज़ लीख कराता है पब्लिक को कंफ्यूज करने के लिए मैं आप को क्लेरी बोल रहा हूँ कि इस इलेक्शन में बीजेपी को मूत और जवाब तीपरा मौथा देगा बेला इनो हम भाई